बिग बोस 14 के घर में आया है एक नया कैप्टन्सी टास्ट जहां जैस्मिन और रूबिना बनी है दो बेहने और पूरे घर को बाटा गया है दो हिस्सों में वही जैस्मिन और रूबिना की टीम्स को अपने-पने हिस्से के लिए लड़ना होगा जिसका फैसला हर बार होगा घर की मुख्या कविता कौशिक द्वारा तो जैस्मिन की टीम में है अली गोनी, राहुल वैद्दे और निकी तंबोली वही रूबिना की टीम में है अभिना और रुबिना अपने अपने पक्ष की दलीले रखते हैं, वहीं दोनों तरफ का पक्ष सुनने के बाद मुख्या ये फैसला देती है कि किचन एरिया और डाइनिंग एरिया मिलेगा जैस्मीन की टीम को, फिर शुरू होगा बटवारा टास्क का राउंड टू जिसमें है पवित्रा, अभिना और रुबिना वही किचन को पूरी तरह से संभालेंगे अली, जैस्मीन, राहुल और निकी जहां टास्क के बाद एजास के किचन में आते ही जैस्मीन उन्हें किचन की चीज़े चुने से मना करेंगी वहीं, निकी उन्हें साफ साफ किचन से निकलने क पवित्रा बीच में आएंगी और पवित्रा और निकी का भी जगड़ा हो जाएगा, फिर बेडरूम में सभी घरवालों को सोने तो मिलेगा, लेकिन रुबिना की टीम, जैस्मीन की टीम को तक्की और ब्लैंकेट्स नहीं देंगी, जिसके सारी रात निकी टीम रुबिना क नाक में दम कर देंगी, जिसके बदले सुवे होते ही रुबिना और अभिना बैट जाएंगे बेडरूम के दर्वाजे के पास और निकी को बाहर नहीं जाने देंगे, लंबे टाइम बहस चलने के बाद जैस्मीन भी बीच में आएंगी और रुबिना से लड़ जहाँ अली कैप्टन कविता से बात करते हुए रुबिना से जगड रहे हैं, लेकिन व्योर्ज ये दूसरे दिन का टास्क हमें थर्स्डे एपिसोड में दिखाया जाएगा, जहाँ अली और रुबिना में होगी भयंकर फाई तो व्योर्ज क्या आप एक्साइटेड है दो दिन के इस कैप्टन से टास्क के लिए, प्लीज कमेंट करके बताएगे कि किसकी टीम जीतनी चाहिए